जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए अम्बिकादत्त व्यास जी से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। तो वीडियो पूरा अवश्य देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। Self study classes app download कर लें, जहां पर आपके लिए हिंदी साहित्य का संपूर्ण कोर्स मात्र एक हज़ार रुपये में उपलब्ध है। आपके लिए हिंदी साहित्य की टेस्ट सीरीज उपलब्ध है यहाँ पर बहुत ही कम दामों में, और आपके लिए यहाँ पर अभी ऑफर भी चल रहा है। और सप्ताह में दो दिन twenty twenty test series free करवाई जाती है, तो इस टेस्ट सीरीज से भी अवश्य जुड़ें। तो प्ले स्टोर से Self Study Classes app डाउनलोड करें और अपनी तैयारी में जो है अच्छी तरह से लग जाएं। अम्बिकादत्त व्यास जी से संबंधित फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, अम्बिकादत्त व्यास का जन्म कहाँ हुआ था? क्वेश्चन नंबर एक है और इसका जो सही आंसर है महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और आपका सही आंसर होगा यहाँ पर विकल्प नंबर बी राइट आंसर है, यानी कि जयपुर आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर दो, अम्बिकादत्त व्यास का जन्म कब हुआ था? देखिए कहाँ हुआ था तो जयपुर में इनका जन्म हुआ था। कब हुआ था इनका जन्म? तो अठारह सौ छप्पन ईस्वी में इनका जन्म हुआ था। तो विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर है। यहाँ पर पूछा है कि किस समस्या पूर्ति के हल करने पर अम्बिकादत्त व्यास को कविता बृंदनी सभा काशी ने सुकवि की उपाधि दी थी। तो किस समस्या पूर्ति के हल करने पर इनको ये उपाधि दी गई थी? तो इन दो विकल्प में से ही आप बता दीजिए। तो आपका यहाँ पर क्वेश्चन नंबर तीन का जो सही आंसर है वह है आपका राइट आंसर की पुरी अमी की कटोरिया सी चिरजीवी चिरजीवों विक्टोरिया रानी। ये जो है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर यहाँ पर जो बी है आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर चार पूछा है यहाँ पर, क्या पूछा है कि अम्बिकादत्त व्यास ने बिहारी सतसई के दोहों का किस छंद में पल्लवन किया था? ये आपको क्वेश्चन नंबर चार में बताना है क्या होगा इसका सही आंसर। अम्बिकादत्त व्यास ने बिहारी सतसई के दोहों का किस छंद में पल्लवन किया था? तो आपका राइट आंसर है कुंडलियां। कुंडलियां आपका बिल्कुल सही राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर पांच है, अम्बिकादत्त व्यास ने बिहारी सतसई के दोहों का कुंडलियां छंद में किस नाम से रूपांतरण किया था? बिहारी कुंडलियां, बिहारी प्रकाश, बिहारी लाल या बिहारी बिहार। तो इन्होंने किस नाम से किया था? बिहारी बिहार नाम से किया था। तो विकल्प नंबर डी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर छह है, अम्बिकादत्त व्यास की खड़ी बोली में रचित रचना कौन सी है? खड़ी बोली में रचित रचना अम्बिकादत्त व्यास जी की बताना है। तो क्वेश्चन नंबर छह का राइट आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर यहाँ पर एक राइट आंसर है कंसवध आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सात पूछा है, अम्बिकादत्त व्यास की धर्म संबंधी आख्यान की पुस्तक है तो कौन सी है? यहाँ पर आपके लिए बताना है गौ संकट या ललिता नाटक या फिर अवतार मीमांसा या पावा पचासा, पावस पचासा। तो यहाँ पर आपका धर्म संबंधी आख्यान की पुस्तक है इनकी, तो अवतार मीमांसा आपका विकल्प नंबर सी राइट आंसर है। अम्बिकादत्त व्यास ने कृष्ण लीला पर आधारित किस कृति की रचना की है? वह कृति आपके लिए बताना है, वह कौन सी कृति है? तो आपका यहाँ पर क्वेश्चन नंबर आठ का राइट आंसर है विकल्प नंबर बी यानी कि ललिता नाटक आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर नौ है, अंबिका दत्त व्यास ने किसके कहने पर गौ संकट नाटक लिखा था? तो क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर जो नौ है, नौ का राइट आंसर है आपका विकल्प नंबर यहाँ पर डी राइट आंसर होगा, यानी कि भारतेंदु। भारतेंदु आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर दस क्या पूछा है? तो देखिए अंबिका दत्त व्यास ने किस पत्रिका का संपादन किया था? क्वेश्चन नंबर दस है और दस का सही आंसर क्या होगा यहाँ पर? पीयूष प्रवाह है, काशी वैष्णव पत्रिका। तो यहाँ पर आपका सही आंसर जो है वह है दोनों, आ और बा दोनों आपका सही आंसर है। इन्होंने अंबिका दत्त व्यास ने किस पत्रिका का संपादन किया था? पीयूष प्रवाह और काशी वैष्णव पत्रिका का संपादन किया था। बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर ग्यारह यहाँ पर देख लेते हैं क्या पूछा है, इनमें से कौन सी रचना अंबिका दत्त व्यास की नहीं है? देखिए नहीं पूछा है आपसे यहाँ पर, तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का आपका सही आंसर है होली या होरी है। होली या होरी है ये रचना अंबिका दत्त व्यास की नहीं है। क्वेश्चन नंबर बारह की पावस पचासा काव्य रचना का रचना काल आपके लिए बताना है, इसका रचना काल क्या है? क्वेश्चन नंबर बारह है जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है और इसका जो रचना काल है अठारह सौ छियासी ईस्वी इसका रचना काल माना जाता है, तो विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर है। सुकवि सतसई के रचयिता माने जाते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह का आपका सही आंसर क्या होगा? सुकवि सतसई के रचयिता पूछा है क्वेश्चन नंबर तेरह में और आपका सही आंसर है अंबिका दत्त व्यास आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर चौदह है सुकवि सतसई का रचना काल क्या है? अब आपसे यहाँ पर रचना काल पूछा गया है अठारह सौ चौरानवे, अठारह सौ छियानवे, अठारह सौ सतासी, अठारह सौ अंठानवे। तो इसका रचना काल पूछा है तो अठारह सौ सतासी ईस्वी आपका सही आंसर है सुकवि सतसई का रचना काल। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है कि अंबिका दत्त व्यास की मृत्यु कब हुई? क्वेश्चन नंबर पंद्रह बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है और आपका सही आंसर है उन्नीस सौ ईस्वी आपका सही आंसर है। जन्म इनका हुआ था अठारह सौ छप्पन में जन्म हुआ और उन्नीस सौ ईस्वी में इनकी जो है मृत्यु हुई। और इनका जन्म कहाँ पर हुआ था? तो इनका जय जन्म जो हुआ था जयपुर में हुआ था। तो विकल्प यहाँ पर जयपुर आपका जो है इनका जन्म हुआ था, याद रखना है। तो इस प्रकार अपन ने यहाँ पर देखिए अंबिका दत्त व्यास जी से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन। कैसा लगा ये वीडियो कमेंट में जरूर बताएं और self study classes app download करिए आप, यहाँ पर आपके लिए हिंदी साहित्य का संपूर्ण कोर्स मात्र एक हज़ार रुपये में आपके लिए यहाँ पर उपलब्ध है। तो यहाँ पर आप जो है इस ऐप को डाउनलोड कर लें। Self Study Classes ऐप को हिंदी साहित्य की टेस्ट सीरीज यहाँ पर उपलब्ध है और आपके लिए यहाँ पर ट्वेंटी ट्वेंटी टेस्ट सीरीज भी करवाई जाती है। तो भाई टेस्ट सीरीज में भी आप जो है ये फ्री टेस्ट सीरीज है, इसमें भी आप भाग ले सकते हैं। तो इस प्रकार यहाँ पर सभी लोग वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। और एक कवि माला वस्तुनिष्ठ की प्रश्न है और प्रश्न कवि माला वस्तुनिष्ठ प्रश्न की बुक है जो कि सरसा पब्लिकेशन की है। और सभी लोग वीडियो को लाइक शेयर अवश्य किया करें, बहुत सारे वीडियो इसी तरह से आने वाले हैं। तो सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।